ख्रवाद के सलसला जारी रहेगा और कोई उन हिसार हासल करेंगे जनाब, हमें पहले उनकी ताकत का इल्म नहीं था अब क्या हम ये जानते हुए भी खला फता करेंगे हम नहीं औराज साहब आफ फता करेंगे दिमीर हान और उसमिन साहब के आमरा हमने मंजनी के क्यों तैयार करवाई इतने खवायल में ख़बर क्यों भिजवाई अब खवायल से आने वाले सुपाहियों के साथ मिलकर वोई उन हिसार हासल करेंगे जो हुए जनाब क्या होगा उस दोरान अगर इन पर हमला हो गया हम मगर्ब से आने वाले लशकर पर हमला करेंगे हम पूरी कोशिश करेंगे कि दो लशकरों को एक साथ मुतहित ना होने दें जलिए सर्दाराम इसके मुंद्जिर हो जो आपको जनाब जनाब कुस्तुन्तुनिया और मगर्ब से लशकर आ रहे हैं अगर हम मगर्ब से आने वाले लशकर को नहीं रोक सके तो वालेंस के लशकर को शिकस्त नहीं दे सकते हैं हम पहले उन्हें तक्सीम करेंगे उसके बाद उन्हें तबाख कर देंगे जनाब क्या हमारे पास मगर्ब के लशकर के बारे में कोई मालूमात है जर्कुताएं क्या मालूमात है हमारे पास हम उनकी सांसों के बारे में भी जानते हैं जनाब अच्छा है उस्मान साहब ये पागल इंसान आप से कुछ कहना चाहता है हम सब तुर्कों को मार देंगे ऐसा नहीं कहना चाहिए था अभी तुम्हें किसी एक चिस को मुन्तखिब करना है या तो उस रश्कर के बारे में हर चीज़ आकर मुझे बताओगे या फिर ये के तुम्हें विद्या लेकर छोड़ दिया जाए अभी तो खेल की शुरुआत हुए है खड़ हो या उच्का होगे चलो शाब अज़ खड़ होंगे या, तुम्हें मार मार कर मौत के गाट उतार दिया जाए रुख जाए, मैं बताता हूँ बलवान तुम चलो यहनी शेहर जाओ और वहाँ जाकर यह देखो के कबाईल से कितने सिपाही आये हैं और फिर उन्हें लेकर आओ यहाँ चुँके अब यह जंग का वक्त है और किसी को आना चाहिए जो हुक्म आपका जनाब? शुक्रिया, शुक्रिया शुक्रिया, सिपाहियो सर्दरान गुरूब आफ़ताब से पहले हम उस लशकर को तबाह करके रख देगे अब मरी बात ज़रा गोर से सुने ठेडिया, अपने शिकार को सुम सकता है लेकिन हमले के लिए से ही वक्त का इंतजार करता है हम अगर हमला करने के लिए वो एक चाल चलता है हम भी वैसा ही करेंगे जिस लशकर को हम तबाह करने जा रहे हैं खरायोर्ट से गुजर कर हमारी सरजमीनों में आना चाहता है हम उन्हें गुजरने नहीं देंगे वो लशकर खेरगार के इलाके के गरीब आराम कर रहा होगा और हमारा काम वहां से शिरू होगा पहले हम उनकी ताकत चीन लेंगे उसके बाद उनकी जाने लेंगे तुम लशकर के गोड़े खोल दोगे और उन सब को पैदल चलना पड़ेगा ताकत और रफदार कम ना हो इसलिए वो दर्वारे और धाले साथ लेकर जाएंगे मैं सुन्दूर शामिल आइकुर्ट तुम लोग उनकी रफदार कम करवाओ गए और फिर उन्हें पकड़ लोगे जब हम उनकी ढाले हासल कर लेंगे उनका दिफा खत्म हो जाएगा हाँ मगर उन पर सिर्फ तीर अंदाजी करना काफी नहीं है हम यहनी शहर के मर्दों के साथ मुत्खिद होंगे और नहीं होंगे